नमस्कार दोस्तों, आज 24 जनवरी है और आज के द Hindu में आप क्या और क्यों पढ़ें इसे लेके हम फिर से हाजिर हैं। आज की जो पहली न्यूज़ है वो आपने सुनी ही होगी कि अभी रेसलर्स जो हैं वो बहुत विरोध कर रहे हैं, है ना। उनके जो प्रेसिडेंट हैं उनके खिलाफ यौन शोषण का आरोप या इस तरीके की बहुत सारे आरोप लगा रहे हैं, है ना। और उनका नाम बृजभूषण शरण सिंह है, है ना। तो इनके खिलाफ लगाए जा रहे हैं। उसी पे एक मैरी कॉम, आपने जाना होगा, मैरी कॉम का नाम तो सुना ही होगा, और <clears throat> सिक्स टाइम वर्ल्ड चैंपियन रही हैं, ओलंपिक मेडलिस्ट रही हैं, बॉक्सर हैं मैरी कॉम। उनके हेडिंग में या उनकी अध्यक्षता में एक पैनल का गठन कर दिया गया है जो इनकी जांच करेगा, है ना। साथ ही साथ बृजभूषण सिंह जो हैं उनको जब तक जांच होगी तब तक उसके पद से हटा दिया गया है। तो खैर ये मामला तो है, लेकिन यहाँ पे आपको देखना है कि इस प्रकार के विवाद क्यों आते हैं, या क्या खेल में भी राजनीति की जा रही है, या यदि इस प्रकार के शोषण की बात आती है तो कोई भी खेल में क्यों इंटरेस्ट लेगा, है ना। तो इसकी, इसके बारे में बात है, तो इस पे आप थोड़ा सा मतलब सामाजिक मुद्दा है तो आप इस पर थोड़ा विचार करें। इसके बाद है two students in Kerala infected norovirus, ठीक है। अब नोरो वायरस आपको देखना है कि नोरो वायरस होता क्या है, विश्व में इसकी स्थिति क्या है, कितने लोग इससे प्रभावित होते हैं और कितने लोग आ, मरते हैं। सामान्यतः यह अधिकांश जो है बच्चों में बहुत ज़्यादा इफेक्टेड होता है। जैसे यहाँ पे लिखा भी गया है, two children of class one and class two Bhavans Adarsh Vidyalaya. साथ ही साथ एक छुआछूत का रोग है या संक्रामक रोग है जिससे लोग आपके साथ खाना या किसी तरीके के संपर्क में आते हैं तो उससे यह रोग फैलने का होता है। साथ ही साथ एक थोड़ा सा तब दो तीन दिन रहता है और काफ़ी चीज़ें मतलब पेट बहुत ख़राब हो जाती है, डायरिया, वॉमिटिंग एंड इस तरीके बॉडी का एक हेल्थ डिपार्ट, तो इस तरीके की चीज़ें होती हैं। तो इसको आपको देख लेना है। साथ ही साथ इसका कॉज देख लेना है, नोरोवायरस जो होता है वो किस कारण से होता है और इसके उपाय क्या हैं, क्या विश्व में क्या स्थिति है, इसके बारे में देखना है। साथ ही अब जो अगली न्यूज है, 21 Andaman, 21 Andaman islands named after, कुछ अंडमान आइलैंड आपने यदि गौर किया होगा तो आप नहीं गौर किए हैं यदि आप अभी तक आपने, तो आप गूगल पे जाइए, वहाँ पे मैप में जाइए और अंडमान निकोबार लिए और उससे जूम करिए। उसमें कई ऐसे छोटे-छोटे द्वीप हैं जिनका कोई नाम नहीं है। उन द्वीपों को भारतीय जवानों के सम्मान में वे जवान जो परमवीर चक्र विजेता हैं, उनके नाम पे उन द्वीपों का नाम रखा गया है। अब यहाँ पे ये सवाल उठता है कि नाम रखने के पीछे आखिर मंशा क्या होती है। जैसे ही इस प्रकार के नाम रखे जाते हैं, सीधी सी बात है कि उन पे ध्यान देना जाना या उनके विकास या उनके पर्यटन या किसी भी अन्य संभावनाएँ के द्वार खुल जाते हैं। और <clears throat> साथ ही साथ शहीदों का सम्मान, है ना, शहीदों का सम्मान हो जाता है। जैसे आपको बताता हूँ कि लांस नायक अल्बर्ट एक्का जो हैं, जो झारखंड के हैं, <clears throat> यदि उन्हें यह सम्मान मिलता है तो कोई भी झारखंड का व्यक्ति जब अंडमान निकोबार जाता है तो एक बार कहता है कि चलो वहाँ पे देख के आते हैं, है ना। तो इस प्रकार की बातें होती हैं, तो ये बहुत अच्छी पहल है। साथ ही साथ एक और न्यूज है यहाँ पे, Assam to book man marrying girls below 14 years under POCSO act. POCSO act आपको पता ही है कि जो protection of children from sexual offences है, है ना, और इसमें 18 साल से नीचे को अवयस्क माना जाता है और सीधी सीधी बात है कि इन बच्चों का संरक्षण की बात की गई है। तो एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है 14 साल से कम उम्र के बच्ची के साथ शादी करने के लिए, ठीक है। तो आपको यह देखना है कि भारत में बाल विवाह की समस्याएँ कितनी है। आपको चाइल्ड मैरिज यहाँ पे सर्च करना है, भारत में चाइल्ड मैरिज का आंकड़ा आ जाएगा। चाइल्ड मैरिज में state wise child marriage search करना है, साथ ही साथ उसमें आंकड़ा आ जाएगा। और फिर आप यह देखेंगे कि चाइल्ड मैरिज की क्या स्थिति है भारत में और इससे क्या जो सामाजिक समस्याएँ, आर्थिक समस्याएँ उत्पन्न होती हैं, जैसे सामाजिक समस्याएँ उत्पन्न होती है। अब ये समझिए कि 14 साल की कोई बच्ची है, उसके, उसका ब्याह हो जाता है, वो 15 या 16 साल में माँ बन जाती है। अब एक 16 साल की बच्ची जिसकी अभी पढ़ने की उम्र शुरू हुई थी रियल में, अब 10वीं करती है, उसके बाद 12वीं करती है, फिर ग्रेजुएशन, फिर अपने शिक्षा का विस्तार करके या फिर रिसर्च, मतलब एजुकेशन लाइन में शुरुआत होगी, वो माँ बन चुकी है। और इसे यदि नहीं रोका जाता तो 18 साल में दूसरा बच्चा, और फिर वो इन बच्चों के कारण, जैसे आपने देखा होगा कि कई बार प्रचार आता है कि हम शरीर से उस लेवल पे नहीं पहुँच पाते या मानसिक लेवल पे उस लेवल पे नहीं पहुँच पाते कि हम माँ बने, तो ये मामला बनता है। इसी के कारण से साथ ही साथ एक तरीके से उसके शरीर का दुरुपयोग भी होता है, तो इस पे <clears throat> बात की गई है। साथ ही साथ आपको ये देखना है कि पॉक्सो एक्ट के मुख्य प्रावधान क्या हैं, मेन प्रोविजंस क्या हैं, इनको आपको देख लेना है, ठीक है। इसके बाद जो अगली न्यूज हमें पढ़नी है वो है पेज नंबर 6 पे।
है ना। Democracy and its structural slippers, slippage, sorry, है ना। Democracy that is a functional around the world today even was it has a long history of evolution, was essentially 19th century and 20th century western creation, every civilization of course. तो डेमोक्रेसी है ना और पूंजीवाद, ये ध्यान रखिएगा, डेमोक्रेसी और पूंजीवाद <clears throat> माना जाता है कि जहां जहां भी लोकतंत्र है वहां वहां पूंजीवाद का बोलबाला है, और जहां जहां पे समाजवाद है वहां पे सामान्यतः लोकतंत्र नहीं है। दो उदाहरण हमारे सामने हैं, चाइना और रसिया। भले ये दोनों कहते हैं कि हम लोकतंत्र हैं, पर यदि हम यूरोप के नज़रिए से देखें या पश्चिम के नज़रिए से देखें तो ये लोकतंत्र नहीं है। इसी के बारे में एक वो किया गया है कि डेमोक्रेसी में क्या क्रिटिसाइज किया जा सकता है और डेमोक्रेसी में क्या दिक्कतें हैं, इसके क्या-क्या माइनस पॉइंट्स हैं, इनके बारे में पूरी बात की गई है। तो आप इसे देखेंगे तो बहुत ही आसानी, जैसे reinforcement of identity, conduct of elections, election conduct करवाने में बहुत सारी दिक्कतें, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इसको आप पढ़ेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आसानी से आ जाएंगी, ठीक है। इसके बाद जो अगली न्यूज़ है वो है the sorry needed a new approach to data protection for minors, है ना। माइनर्स के लिए जो छोटे हैं, अल्पवयस्क हैं, उनके लिए, अवयस्क हैं, उनके लिए डाटा प्रोटेक्शन या digital personal data protection bill currently provision of mandatory parental consent of all data processing. हमें एक नया अप्रोच जनरेट करना पड़ेगा। आप समझिए कि जब आप कोई ऐसी साइट खोलते हैं, आपने, आपको एक उदाहरण देता हूं कि मान लो आपने एक ओटीटी प्लेटफॉर्म खोला, वहां पे एक पॉपअप बन के आता है कि are you, मतलब आप 18 साल से ऊपर के हों, यदि आपने हाँ कर दिया तो वो खुल जाता है। अब यहाँ पे उसे कैसे पता कि आप 18 साल प्लस हो, ठीक है, ये नहीं पता। दूसरी बात, कई बार चीजें ऐसी हैं कि हम झूठ बोलते हैं। बच्चे आप आजकल के इतने चालाक हो गए हैं कि वो झूठ बोलते हैं, ठीक है। तो और हम बच्चों को क्या मानते हैं, 18 साल से नीचे का बच्चा है तो वो मर्डर करके भी या हत्या कर भी देता है तो भी हम मानते हैं कि यह हत्या करने लायक नहीं है, अवयस्क है, इसकी मानसिक क्षमता उतनी नहीं है। लेकिन जब हम अभी हम देख रहे हैं रील का ज़माना या शॉर्ट्स का ज़माना, उनमें जो डेटा जा रहा है, उनकी सुरक्षा हम कैसे करें, इसके बारे में बात की गई है। तो data protection, digital data protection bill जो है, उसमें क्या क्या प्रोविजंस हैं और उनमें क्या क्या अमेंडमेंट किया जाना चाहिए, इसके बारे में बात की गई है। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए कि कुछ चीज़ें हैं जो हमारे बच्चों के लिए। Second, it does not take into account the best interest of standard originating in convention of the right of child 1989 to which India is signatory. India has upheld the standard in law. Child Right Act 2005, Right to Children and Free Compulsory Education Act, Protection of मतलब पॉक्सो, है ना, इस प्रकार के वो है। लेकिन डाटा प्रोटेक्शन बिल में हमारे क्या प्रावधान किए गए हैं इसके बारे में बात नहीं की गई है। साथ ही साथ सर्वे की बात की गई है, है ना। तो मैं जो कहना चाहता हूँ वो ध्यान रखिएगा कि आपको यह देखना है कि जब ओ टी टी प्लेटफॉर्म या इस तरीके के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जहाँ पे कोई डिजिटल पहचान नहीं है, है ना, जहाँ पे हम जो भी कह लेते हैं वो मान लेता है, वो मान इसलिए लेता है क्योंकि आपसे एक डेटा ले रहा है और उसका उपयोग वो अपने तरीके से कर रहा है, तो हम जो भी कहते हैं वो मान लेता है। उसके बाद हम हमारा अकाउंट खुल जाता है या हम उसमें लॉगिन कर पाते हैं और साथ ही साथ हम कई फ़ोटोज़ अपलोड करते हैं, कई चीज़ें अपलोड करते हैं जिनका दुरुपयोग किया जा सकता है, उसकी सुरक्षा कैसे की जाएगी इस पे बात की गई है। तो आप इसे पढ़ लेंगे, बहुत आसानी से समझ में आएगा। इसके बाद है for Indian startups the pace of the funding ladder quickens, है ना। <clears throat> जो इंडियन स्टार्टअप्स हैं, डाटा पॉइंट है फ्लाइंग स्टार्ट फॉर स्टार्टअप्स, है ना। अब यहाँ पे देखिए, the chart show the number of unicorns created in India each year in the last decade, ठीक है। यूनिकॉर्न्स कितने क्रिएट किए गए 2011 में देखिए तो एकदम से बिल्कुल नगण्य है, एक दो, है ना। यहाँ पे 12 13 में बिल्कुल नहीं, 14 15 16 17 18, 18 में हम जब देखते हैं तो लगभग 10 के करीब हो गए, 19 में भी 10 के करीब, 20 में ये 15 के करीब, और जब हम यहाँ देखते हैं 21 में तो ये 50 के करीब यूनिकॉर्न है। अब यूनिकॉर्न किसे कहते हैं? जो भी कंपनी वन बिलियन डॉलर की पूंजी जिसके पास हो, है ना, या प्लस हो, उसे हम यूनिकॉर्न के नाम से जानते हैं। वन बिलियन डॉलर, एक अरब डॉलर, ठीक है। तो ये हमको ध्यान में रखना है। तो इसी प्रकार से स्टार्टअप की बात की गई है।
और <clears throat> कि किस प्रकार से हमारे स्टार्टअप आए हैं या recent article title what drives startup fund raising in India और पब्लिश्ड जनवरी इशू है ना। और इसी पे एक बात की गई कि क्या चार्ट जो है, ये एक चार्ट है flying startup start for startups है ना। जैसे 2022 में भी हम देखें तो 25 के करीब स्टार्टअप हैं जो यूनिकॉर्न बन चुके हैं और उनमें से भी बेंगलुरु उनतालीस परसेंट, गुरुग्राम सोलह परसेंट, मुंबई इतना, दिल्ली सिक्स, नोएडा सिक्स, अदर अठारह परसेंट। लेकिन इनको हम मिला के देखते हैं तो ये छः छः बारह और सोलह अट्ठाईस परसेंट के करीब ये दिल्ली एनसीआर में हैं। तो दो क्षेत्र हैं, दिल्ली एनसीआर और बेंगलुरु, है ना, जो कि लगभग चालीस और बीस साठ सत्तर परसेंट के करीब स्टार्टअप की रखते हैं। अब यहाँ पे एक मामला है कि दूसरे क्षेत्रों में क्यों नहीं, दूसरे क्षेत्रों में का मामला क्या है कि दूसरे क्षेत्रों का मतलब है या दूसरे राज्यों में क्यों नहीं। जैसे आ, कोई भी राज्य ले लेते हैं, उत्तर प्रदेश के राज्य नोएडा को छोड़ देते हैं तो बाकी क्षेत्र कहाँ गए, या राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, है ना, इनके क्षेत्र कहाँ गए। तो इस प्रकार की बातें भी आप देख सकते हैं। उसके बाद है seed and angel funding, series A funding, series B funding, series C funding. अब यहाँ पे सीड और एंजल फंडिंग क्या होता है तो आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि जब हम कोई स्टार्टअप खोलते हैं तो सामान्यतः क्या करते हैं, सबसे पहले हम अपने अपने अपनी जो पूंजी होती है उसको लगाते हैं और साथ ही साथ हम क्या करते हैं, अपने फैमिली से, अपने दोस्तों से उधार लेके उसमें पूंजी झोंकते हैं। इसे प्री सीड फंडिंग कहा जाता है, ठीक है, प्री सीड फंडिंग। अब उसके बाद जब हम एक स्टार्टअप को शेप दे लेते हैं तब हमें जरूरत होती है सीड फंडिंग की। सीड फंडिंग का मतलब होता है बीज, मतलब जो बीज लगाने के लिए हमें फंड चाहिए वो फंडिंग की, है ना। तो उसके लिए कई कंपनियां हैं या एंजल फंडिंग के लिए जो कई कंपनियां हैं जो वो देती हैं। अब जब समझो कि हम कोई स्टार्टअप खोल रहे हैं और उसके पीछे हमने अपनी पूरी ताकत झोंक दी और हमें सीड फंडिंग भी मिल गई, तो हम क्या करते हैं, अपने स्टार्टअप को खूब जुनून से आगे बढ़ाते हैं, है ना। उद्यमशीलता, एंटरप्रेन्योरशिप के रूप में हम बहुत अपनी जान लगा देते हैं और उसके आगे बढ़ाते हैं। और तब हमें ज़रूरत पड़ती है, अब जब एक्सपेंड करने की आवश्यकता होती है तब हमें ज़रूरत होती है सीरीज ए फंडिंग की। आपने देखा होगा कि जो सीड फंडर हैं वो सामान्यतः इस लेवल से ऊपर नहीं जा सकते, वो सामान्यतः पाँच परसेंट, दस परसेंट इसी के लेवल में हमेशा रहते हैं। अधिक जाएंगे तो पंद्रह परसेंट तक बस, मतलब बहुत ज़्यादा गए तो शुरुआत में बीस परसेंट तक, उससे ज़्यादा का मामला नहीं होता है। लेकिन जो सी फंडिंग है वो काफ़ी ऊँचे में होता है, है ना। आप देखो कि seed funding, sorry C series C funding होता है वो काफ़ी ऊँचा होता है। आप देखो 2021 में सीड फंडिंग बहुत ही कम होता है, क्योंकि ये सीड फंडर जो होते हैं बेस होते हैं और वो बेसिक नीड एक तरीके से एक स्टार्टअप का मॉडल तैयार करने में सहायता करते हैं और इनको अपेक्षाकृत सबसे ज़्यादा फायदा भी मिलता है, ठीक है। तो खैर सीड फंडर या एंजल फंडर को बहुत निवेश करना होता है, साथ ही साथ उसमें रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, इसके कारण से ये, और सबसे बड़ी बात है कि हमें शुरुआत में बहुत कम पूंजी की आवश्यकता होती है, उसके बाद एक्सपेंड करने के लिए हमें अच्छी खासी पूंजी की आवश्यकता होती है, जिसके बाद हम आईपीओ सेक्टर, आईपीओ के लिए भी जा, चले जाते हैं, ठीक है। तो इसके, ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद जो है, एक न्यूज है बेसिक स्ट्रक्चर, है ना, इसके लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएँगे बेसिक स्ट्रक्चर पर। मैंने कल भी परसों भी कहा है, तो बेसिक स्ट्रक्चर पर हम एक वीडियो बनाएँगे, ठीक है। तो आप उस पर समझ लीजिएगा। यहाँ पे एक है the dark sky is a natural resource and too much light is polluting it. यहाँ पे आप दो चित्र देख रहे हैं, यहाँ पे लाइट है और यहाँ पे लाइट कटी हुई है, इतना ही अंतर है। लेकिन यहाँ पे आप देखिए, इस आकाश को देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या अंतर है, है ना। साथ ही साथ ये समझिए कि हम लोग लाइट पॉल्यूशन भी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है। और आप इसे एक पढ़िए, ठीक है। और लाइट पॉल्यूशन के सॉरी यहाँ पे बात की भी गई है, reduce light pollution more conscious, है ना। तो आप उसके बाद पढ़िए कि लाइट पॉल्यूशन क्या होता है, हम इसे कैसे कम कर सकते हैं, अर्थ आवर के रूप में क्या मनाते हैं, कौन-कौन से इसके लिए कौन-कौन सी योजनाएँ या कौन-कौन से जो है किस कॉन्सेप्ट शुरू किए गए हैं या इसके लिए कोई पहल है, तो उसके बारे में आप यहाँ से आप जान सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो अगली न्यूज है वो है पेज नंबर 12 पे, है ना। आईएनएस वागीर जो है फिफ्थ स्कॉर्पियन है सबमरीन, जिनको कमीशन कर दिया गया है, है ना। तो ये आप देख लेंगे। और इसके बाद जो अगली न्यूज है वो है Apple target raising India share of production to 25%, page number 14 पे। एप्पल टारगेट्स, यदि इस प्रकार की कंपनियाँ भारत में 25% तक उत्पादन करने लगे, चीन से अभी हम बहुत पीछे हैं, बहुत हद तक हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में बहुत पीछे हैं यदि हम, लेकिन इस प्रकार की कंपनियाँ एप्पल, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट यदि इस तरीके की कंपनियाँ भारत में अपना कारोबार बढ़ाने लगी तो भारत में उन्नत टेक्नोलॉजी और पूंजी निवेश बहुत ज़्यादा होगा, जिसके कारण से भारत जो है धीरे-धीरे विकासशील से विकसित अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ पाएगा। इसके बाद जो अगली न्यूज है, लास्ट न्यूज, वो है आ, ये है no foreign investment cap, sovereign green bond, है ना। ग्रीन बॉन्ड पे, सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड पे कोई कैप नहीं लगाया गया है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट में कोई कैप नहीं लगाया गया है, वो जितना चाहें आप लगा सकते हैं। तो आपका ये टास्क है कि आप सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड पे एक टिप्पणी लिख के या एक लाइन में लिख के बताओगे या यह बताओगे कि सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड होता क्या है और इसका निर्माण क्यों किया गया है। ठीक है दोस्तों, यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like share subscribe comment जरूर करें। धन्यवाद।